प्यारे बच्चों, नमस्कार। आज हम आपकी कक्षा 10 की लोकतांत्रिक राजनीति भाग दो के अध्याय छः राजनीतिक दल पर चर्चा करेंगे। बच्चों, आपने भाजपा, कांग्रेस, शिवसेना, भारतीय कम्युनिस्ट पार्टी, बसपा, तेलुगु देशम, राष्ट्रवादी कांग्रेस आदि के नाम सुने होंगे। यह सभी राजनीतिक दल हैं। इस पाठ में हम राजनीतिक दलों के अर्थ, उनकी आवश्यकता, उनके कार्य और उनके समक्ष उपस्थित चुनौतियों आदि पर चर्चा करेंगे। बच्चों, राजनीतिक दल लोगों का एक ऐसा संगठित समूह होता है जो चुनाव लड़ने और सरकार में राजनीतिक सत्ता हासिल करने के उद्देश्य से काम करता है। समाज के सामूहिक हित को ध्यान में रखकर यह समूह कुछ नीतियों और कार्यक्रम को निश्चित करता है। इसी आधार पर दल लोगों को यह समझाने का प्रयास करते हैं कि उनकी नीतियाँ औरों से बेहतर हैं। वे लोगों का समर्थन पाकर चुनाव जीतने के बाद उन नीतियों को लागू करने का प्रयास करते हैं। अतः राजनीतिक दल किसी समाज के बुनियादी राजनीतिक विभाजन को भी दर्शाते हैं। यह राजनीतिक दल समाज के किसी एक हिस्से से संबंधित होते हैं, इसलिए उसका दृष्टिकोण समाज के उस वर्ग या समुदाय विशेष की ओर झुका होता है। किसी दल की पहचान उसकी नीतियों और उसके सामाजिक आधार से तय होती है। बच्चों, जिन मामलों में राजनीतिक दलों की भूमिका होती है वे हैं, पहला, लोकतांत्रिक शासन व्यवस्था को बनाने में, दूसरा, संविधान रचने में, तीसरा, चुनावी राजनीति और सरकार के गठन तथा संचालन में, चौथा, सत्ता के बंटवारे के वाहक के रूप में, पांचवा, लोकतांत्रिक राजनीति में सामाजिक समूहों की तरफ से मोल-तोल करने वाले माध्यम के रूप में। बच्चों, राजनीतिक दलों के तीन प्रमुख घटक होते हैं और वे हैं, पहला नेता, दूसरा सक्रिय सदस्य और तीसरा अनुयायी या समर्थक। प्यारे बच्चों, अब हम राजनीतिक दलों के कार्य पर चर्चा करेंगे।
राजनीतिक दल मुख्य रूप से जो कार्य करते हैं वे हैं, पहला कार्य, राजनीतिक दल चुनाव लड़ते हैं। लगभग सभी लोकतांत्रिक देशों में चुनाव राजनीतिक दलों द्वारा खड़े किए गए उम्मीदवारों के बीच ही लड़े जाते हैं। राजनीतिक दल अपने उम्मीदवारों का चुनाव कई तरीकों से करते हैं। अमेरिका जैसे कुछ देशों में उम्मीदवार का चयन दल के सदस्य और समर्थक करते हैं। अब अधिकतर देशों में इसी प्रकार उम्मीदवार चुने जाते हैं। हालाँकि बच्चों, भारत जैसे देशों में दलों के नेता ही उम्मीदवार चुनते हैं। तो बच्चों, अब हम आते हैं इनके दूसरे काम पर। इनका दूसरा काम है देश के लिए नीतियाँ और कार्यक्रम प्रस्तावित करना। राजनीतिक दल अलग-अलग नीतियों और कार्यक्रमों को मतदाताओं के सामने रखते हैं और मतदाता अपनी पसंद की नीतियाँ और कार्यक्रम चुनते हैं। लोकतंत्र में समान या मिलते-जुलते विचारों को एक साथ लाना होता है ताकि सरकार की नीतियों को एक दिशा दी जा सके। राजनीतिक दल यही काम करते हैं। दल तरह-तरह के विचारों को कुछ बुनियादी राय तक समेट लाते हैं जिनका वे समर्थन करते हैं। सरकार प्राय शासक दल की राय के अनुरूप अपनी नीतियाँ तय करती है। बच्चों, राजनीतिक दलों का तीसरा कार्य है कानून निर्माण। राजनीतिक दल देश के कानून निर्माण में निर्णायक भूमिका निभाते हैं। प्रस्तावों पर विधायिका में औपचारिक बहस होती है और उन्हें विधायिका में पारित करवाना पड़ता है, लेकिन विधायिका के अधिकतर सदस्य किसी न किसी दल के सदस्य होते हैं। इसी कारण वे अपने दल के नेता के निर्देश पर फैसला लेते हैं। बच्चों, राजनीतिक दलों का चौथा कार्य है सरकार बनाना। राजनीतिक दल ही सरकार बनाते और चलाते हैं। नीतियों और बड़े फैसलों के मामले में निर्णय राजनेता ही लेते हैं और ये नेता विभिन्न राजनीतिक दलों के होते हैं। राजनीतिक दल नेता चुनते हैं, उनको प्रशिक्षित करते हैं और फिर पार्टी के सिद्धांतों और कार्यक्रम के अनुसार फैसला करने के लिए उन्हें मंत्री बनाते हैं ताकि वे पार्टी की इच्छा के अनुसार सरकार चला सकें। बच्चों, राजनीतिक दलों का पांचवां कार्य है विरोधी पक्ष की भूमिका निभाना। चुनाव हारने वाले दल शासक दल के विरोधी पक्ष की भूमिका निभाते हैं। सरकार की गलत नीतियों और असफलताओं की आलोचना करने के साथ वह अपने अलग विचार भी रखते हैं। बच्चों, राजनीतिक दलों का छठा कार्य है जनमत निर्माण। जनमत निर्माण में दल महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। वे मुद्दों को उठाते हैं और उन पर बहस करते हैं। विभिन्न दलों के लाखों कार्यकर्ता देश भर में बिखरे होते हैं। समाज के विभिन्न वर्गों में उनके मित्र संगठन या दबाव समूह भी काम करते रहते हैं। दल कई बार लोगों की समस्याओं को लेकर आंदोलन भी करते हैं। प्राय विभिन्न दलों द्वारा रखी जाने वाली राय के इर्द गिर्द ही समाज के लोगों की राय बनती जाती है। बच्चों, राजनीतिक दलों का सातवां कार्य है कल्याण कार्यक्रमों का प्रसार। राजनीतिक दल ही सरकारी मशीनरी और सरकार द्वारा चलाए जाने वाले कल्याण कार्यक्रम तक लोगों की पहुँच बनाते हैं। एक साधारण नागरिक के लिए किसी सरकारी अधिकारी की तुलना में किसी राजनीतिक कार्यकर्ता से जान पहचान बनाना, उससे मिलना आसान होता है। इसी कारण लोग दलों पर पूरा विश्वास ना करते हुए भी उन्हें अपने निकट मानते हैं। राजनीतिक दलों को भी हर स्थिति में लोगों की मांगों और जरूरतों पर ध्यान देना होता है, वरना अगले चुनाव में लोग उन्हें धूल चटा सकते हैं। तो बच्चों, आपको कई बार ऐसा लगता होगा कि आखिर हमें राजनीतिक दलों की आवश्यकता ही क्या है। यदि राजनीतिक दल ना हो तो आखिर क्या हानि हो जाएगी। अभी बच्चों, हमने राजनीतिक दलों के सात कार्यों पर विचार किया था। इन्हीं कार्यों को करने के लिए वास्तव में हमें राजनीतिक दलों की आवश्यकता है। आपने अपने आसपास और टीवी तथा समाचार पत्रों में ऐसे दृश्य अवश्य देखे होंगे जब किसी राजनीतिक दल के कार्यकर्ता प्याज और रसोई गैस जैसी वस्तुओं के दामों में वृद्धि के विरोध में जुलूस निकाल रहे होंगे या प्रदर्शन कर रहे होंगे। आपने किसी दल के कार्यकर्ताओं को लॉकडाउन के दौरान प्रवासी मजदूरों को भोजन बांटते भी देखा होगा। आपने सरकार की किसी नीति के विरोध में किसी राजनीतिक दल के कार्यकर्ताओं को विरोध प्रदर्शन करते भी देखा होगा। जैसे हाल ही में पारित तीन कृषि कानूनों के विरोध में कांग्रेस तथा अन्य विपक्षी दलों ने कुछ जगह प्रदर्शन किया था। किसी घटना को सरकार की नाकामी बताते हुए उसके प्रति रोष और विरोध जताते हुए भी आपने राजनीतिक दलों के कार्यकर्ताओं को देखा होगा। जैसे हाल ही में हाथरस में एक दलित लड़की की हत्या के विरोध में विपक्षी दलों ने वहाँ विरोध प्रदर्शन किए थे।
अतः राजनीतिक दल सरकार पर दबाव बनाए रखते हैं, उसे जनहित के कार्य करने की दिशा में अग्रसरित करने का एक अत्यंत महत्वपूर्ण और शक्तिशाली माध्यम राजनीतिक दल बन जाते हैं। कई बार कुछ लोग पूछते हैं कि आधुनिक लोकतंत्र राजनीतिक दलों के बिना क्यों नहीं चल सकता? तो बच्चों, आप जरा कल्पना करें कि राजनीतिक दलों के बिना क्या स्थिति होगी। अगर राजनीतिक दल ना होंगे तो सारे उम्मीदवार स्वतंत्र या निर्दलीय होंगे। तब इनमें से कोई भी बड़े नीतिगत परिवर्तन के बारे में लोगों से चुनावी वायदे करने की स्थिति में नहीं होगा। सरकार बन तो जाएगी, पर उसकी उपयोगिता संदिग्ध होगी। निर्वाचित प्रतिनिधि केवल अपने निर्वाचन क्षेत्रों में किए गए कामों के लिए उत्तरदायी होंगे, लेकिन देश कैसे चले इसके लिए कोई भी उत्तरदायी नहीं होगा। चुनाव के समय देश कई खेमों में बंट जाता है। राजनीतिक दल इन विभिन्न खेमों का प्रतिनिधित्व करते हैं और चुनाव के लिए अपने उम्मीदवारों का एक पैनल उतारते हैं। इन्हीं कारणों से हमें दुनिया के लगभग सभी देशों में राजनीतिक दल नजर आते हैं, भले ही वह देश बड़ा हो या छोटा, नया हो या पुराना, विकसित हो अथवा विकासशील। राजनीतिक दलों का उदय प्रतिनिधित्व पर आधारित लोकतांत्रिक व्यवस्था के उभार के साथ जुड़ा है। बड़े समाजों के लिए प्रतिनिधित्व आधारित लोकतंत्र की जरूरत होती है। जब समाज बड़े और जटिल हो जाते हैं, तब उन्हें विभिन्न मुद्दों पर अलग-अलग विचारों को समेटने और सरकार की नज़र में लाने के लिए किसी माध्यम या एजेंसी की जरूरत होती है। जिम्मेदार सरकार बनाने के लिए सभी स्थानों के प्रतिनिधियों में तालमेल होना जरूरी है। उन्हें सरकार का समर्थन करने या उस पर अंकुश रखने, नीतियां बनवाने और नीतियों का समर्थन अथवा विरोध करने के लिए उपकरणों की जरूरत होती है। प्रत्येक प्रतिनिधि सरकार की ऐसी जो भी जरूरतें होती हैं, राजनीतिक दल उनको पूरा करते हैं। इस प्रकार लोकतंत्र की सफलता के लिए राजनीतिक दलों का होना अनिवार्य है। अब बच्चों, हम बात करेंगे कि आखिर एक देश में कितने राजनीतिक दल होने चाहिए। तो बच्चों, क्या आपको पता है कि हमारे देश भारत में चुनाव आयोग द्वारा पंजीकृत राजनीतिक दलों की संख्या दो हज़ार दो सौ तिरानवे है।
कई बार आप सोचते होंगे कि आखिर हमें कितने राजनीतिक दलों की आवश्यकता है। एक देश में कितने राजनीतिक दल होंगे, यह वहाँ की परिस्थितियों और राजनीतिक संस्कृति पर निर्भर करेगा। कई देशों जैसे चीन, उत्तर कोरिया और भूतपूर्व सोवियत संघ में केवल एक ही दल को सरकार बनाने और चलाने की अनुमति होती है। इस कारण उन्हें एक दलीय शासन व्यवस्था कहा जाता है। हालाँकि कानूनी रूप से वहाँ भी लोगों को राजनीतिक दल बनाने की आज़ादी है, पर वहाँ की चुनाव प्रणाली सत्ता के लिए स्वतंत्र प्रतिद्वंद्विता की अनुमति नहीं देती है। इसलिए लोग एक नया राजनीतिक दल बनाने का कोई औचित्य नहीं समझते, जिसके कारण इन देशों में कोई नया राजनीतिक दल नहीं बन पाता। एक दलीय व्यवस्था को अच्छी व्यवस्था नहीं माना जा सकता, क्योंकि यह लोकतांत्रिक विकल्प नहीं है। किसी भी लोकतांत्रिक व्यवस्था में कम से कम दो दलों को राजनीतिक सत्ता के लिए चुनाव में प्रतिद्वंद्विता करने की अनुमति होनी ही चाहिए। साथ ही उन्हें सत्ता प्राप्त करने का पर्याप्त अवसर भी मिलना चाहिए। बच्चों, कुछ देश ऐसे भी हैं जहाँ सत्ता प्राय दो मुख्य दलों के बीच ही बदलती रहती है। इन देशों की राजनीतिक व्यवस्था को द्विदलीय व्यवस्था कहा जाता है। वहाँ अनेक दूसरी पार्टियाँ हो सकती हैं, वे भी चुनाव लड़कर कुछ सीटें जीत सकती हैं, पर केवल दो ही दल बहुमत पाने और सरकार बनाने के प्रबल दावेदार होते हैं। अमेरिका और ब्रिटेन में ऐसी ही दो दलीय व्यवस्था है। अमेरिका में रिपब्लिकन पार्टी तथा डेमोक्रेटिक पार्टी दो मुख्य राजनीतिक दल हैं। ब्रिटेन में कंजर्वेटिव पार्टी और लेबर पार्टी दो मुख्य राजनीतिक दल हैं। बच्चों, अब हम तीसरी प्रकार की दलीय व्यवस्था के बारे में बात करते हैं। जब अनेक दल सत्ता के लिए मुकाबले में हों और दो दलों से अधिक के लिए अपने दम पर या दूसरों से गठबंधन करके सत्ता में आने का ठीक-ठाक अवसर हो तो इसे बहुदलीय व्यवस्था कहते हैं। भारत में भी ऐसी ही बहुदलीय व्यवस्था है। इस बहुदलीय व्यवस्था में कई दल गठबंधन बनाकर भी सरकार बना सकते हैं। जब किसी बहुदलीय व्यवस्था में अनेक पार्टियाँ चुनाव लड़ने और सत्ता में आने के लिए आपस में हाथ मिला लेती हैं तो इसे गठबंधन या मोर्चा कहा जाता है। जैसे भारत में राष्ट्रीय स्तर पर तीन गठबंधन चुनाव लड़ते हैं।
पहला है भाजपा की अगुवाई वाला राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन, जिसे एनडीए कहते हैं। दूसरा है कांग्रेस की अगुवाई वाला संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन, जिसे यूपीए कहते हैं। और तीसरा है कम्युनिस्ट पार्टियों का वाम मोर्चा। बहुदलीय व्यवस्था का मुख्य दोष यह है कि इससे राजनीतिक अस्थिरता पैदा होने के अधिक अवसर रहते हैं, लेकिन इसके साथ इसका लाभ यह है कि इस प्रणाली में विभिन्न हितों और विचारों को राजनीतिक प्रतिनिधित्व मिल जाता है। तो बच्चों, अब तक की चर्चा के आधार पर आपके विचार से कौन सी दलीय व्यवस्था सर्वोत्तम है? एक दलीय, द्विदलीय या बहुदलीय? किसी देश को इनमें से कौन सी व्यवस्था अपनानी चाहिए? तो बच्चों, इस सवाल का सबसे अच्छा उत्तर यह है कि यह सवाल अपने आप में ही कोई अच्छा सवाल नहीं है। दलीय व्यवस्था का चुनाव करना किसी देश के हाथ में नहीं है। यह एक लंबी अवधि के कामकाज के बाद खुद ही विकसित होती है और इसमें समाज की प्रकृति, इसके राजनीतिक विभाजन, राजनीति का इतिहास और इसकी चुनाव प्रणाली सभी चीजें अपनी भूमिका निभाती हैं। इसे बहुत जल्दी बदला नहीं जा सकता। हर देश अपनी विशेष परिस्थितियों के अनुकूल दलीय व्यवस्था विकसित करता है। जैसे अगर भारत में बहुदलीय व्यवस्था है तो इसका कारण यह है कि दो तीन पार्टी इतने बड़े देश की सारी सामाजिक और भौगोलिक विविधताओं को समेट पाने में असमर्थ हैं। हर देश और हर परिस्थिति में कोई एक ही आदर्श प्रणाली चले, यह संभव नहीं है। बच्चों, अब हम अपने इस पाठ के अगले भाग पर आते हैं, जिसका नाम है राजनीति की नैतिक ताकत। जन सरोकार से जुड़े अनेक मुद्दों जैसे पर्यावरण, राजनीतिक शुचिता, बड़ी परियोजनाओं के लिए निर्धन ग्रामीणों और आदिवासियों के विस्थापन, महिला सशक्तिकरण, शराबबंदी आदि के लिए विश्व भर में और संपूर्ण भारत में भी जन आंदोलन चलाए गए हैं। इन जन आंदोलनों में भाग लेने वाले कार्यकर्ता और उनका नेतृत्व करने वाले लोग निस्वार्थ भाव से लोकहित में कार्य करने वाले लोग होते हैं। इनके कामों के पीछे प्राय नैतिक बल कार्य करता है। यह लोग राजनीतिक दलों के नेताओं और कार्यकर्ताओं से भिन्न होते हैं, क्योंकि ये सत्ता प्राप्ति के लिए कार्य नहीं करते, अपितु सरकारों पर दबाव डालकर समाज सुधार और व्यवस्था परिवर्तन कराना चाहते हैं।
स्वर्गीय किशन पटनायक को देश भर का आंदोलनकारी समुदाय अपना मित्र, राजनीतिक दार्शनिक और नैतिक मार्गदर्शक मानता है। किशन जी का मानना था कि जन आंदोलन के लोग चुनावी राजनीति में सीधी भागीदारी करें। यह एक सरल लेकिन ताकतवर तर्क था। नर्मदा बचाओ आंदोलन जैसे एक मुद्दे पर केंद्रित आंदोलन से जीवन के एक क्षेत्र में तो कुछ बदलाव लाया जा सकता है, लेकिन यदि हम बुनियादी सामाजिक बदलाव या जीवन के किसी एक पहलू में भी बुनियादी बदलाव चाहते हैं, तब हमें एक राजनीतिक संगठन की आवश्यकता होगी। जन आंदोलनों को राजनीति में एक नैतिक ताकत के तौर पर एक नया राजनीतिक संगठन बनाना चाहिए। उन्होंने कहा कि यह एक तात्कालिक जरूरत है, क्योंकि सारे राजनीतिक दल सामाजिक परिवर्तन के लिए अप्रासंगिक हो चुके हैं। उन्हीं के विचारों से प्रेरणा लेकर अन्ना हजारे के प्रतीकात्मक नेतृत्व में चलाए गए जन लोकपाल आंदोलन से एक राजनीतिक दल आम आदमी पार्टी उभरा, जिसका दावा था कि वह वैकल्पिक राजनीति करने आया है और वह राजनीति में नैतिकता लेकर आएगा। लेकिन राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि आम आदमी पार्टी के अब तक के कामकाज से यही दिखता है कि वह भी अन्य राजनीतिक दलों से कोई अलग नहीं है और अन्य दलों की तुलना में ऊँचे नैतिक पायदान पर खड़े होने के उसके दावे की तथ्यों के आधार पर पुष्टि नहीं होती है। क्या आपको लगता है कि किशन जी का सपना कभी साकार हो पाएगा और वास्तव में कोई दल नैतिकता पर आधारित वैकल्पिक राजनीति करेगा? तो बच्चों, अब हम आते हैं प्रश्नोत्तरी पर, जो आपको बहुत पसंद है। हमारा आज का पहला सवाल है, इनमें से कौन सा एक राजनीतिक दल नहीं है? और आपके विकल्प हैं क शिवसेना, ख मुस्लिम लीग, ग राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ और घ असम गण परिषद। तो बच्चों बताइए क्या है सही उत्तर? जी हाँ, आपने सही पहचाना। इस प्रश्न का सही उत्तर है ग राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। तो चलिए बच्चों, अब चलते हैं हम दूसरे प्रश्न पर। इनमें से कौन राजनीतिक दल का एक प्रमुख हिस्सा नहीं है? क नेता, ख सक्रिय सदस्य, ग अनुयायी या समर्थक और घ जनता। तो बच्चों बताइए क्या होगा इसका उत्तर? जी हाँ, अधिकांश बच्चों ने इसका सही उत्तर खोज लिया है और वह है घ यानी जनता। तो अब चलते हैं हम अगले प्रश्न पर। इनमें से कौन सा काम राजनीतिक दल का एक काम नहीं है?
क, जनता को वर्गों में बांटकर उन्हें एक दूसरे के विरुद्ध संगठित करना। ख, चुनाव लड़ना। ग, सरकार की नीतियों की आलोचना करना। घ, सरकार द्वारा चलाए जाने वाले कल्याण कार्यक्रमों तक लोगों की पहुँच बनाना। तो बच्चों, क्या होगा इसका उत्तर? जी हाँ, सही कहा आपने, सही उत्तर है क, जनता को वर्गों में बांटकर उन्हें एक दूसरे के विरुद्ध संगठित करना राजनीतिक दलों का कार्य नहीं है। तो बच्चों, अब चलते हैं अगले प्रश्न पर। हमें राजनीतिक दलों की आवश्यकता है क्योंकि आपके विकल्प हैं क, यदि चुनाव में सारे उम्मीदवार निर्दलीय होंगे तो सरकार तो बन जाएगी, लेकिन उसकी उपयोगिता सीमित होगी। ख, एक प्रतिनिधि सरकार की स्थापना के लिए जो भी जरूरतें होती हैं राजनीतिक दल उन सभी को पूरा करते हैं। ग, क और ख दोनों सत्य हैं। घ, क और ख दोनों असत्य हैं। तो बच्चों, क्या होगा इसका उत्तर? जी हाँ, इसका सही उत्तर है ग, यानी क और ख दोनों सत्य हैं। तो बच्चों, अब हम आते हैं आज के अंतिम प्रश्न पर। इनमें से कौन एक गठबंधन या मोर्चा नहीं है? आपके विकल्प हैं क, राष्ट्रीय लोकतांत्रिक गठबंधन, ख, झारखंड मुक्ति मोर्चा, ग, संयुक्त प्रगतिशील गठबंधन और घ, वाम मोर्चा। जी हाँ बच्चों, ठीक पहचाना आपने, सही उत्तर है ख, यानी झारखंड मुक्ति मोर्चा। बच्चों, झारखंड मुक्ति मोर्चा कोई गठबंधन नहीं अपितु एक राजनीतिक दल है। तो बच्चों, आज की चर्चा हम यहीं समाप्त करते हैं। आशा है आपको यह चर्चा ज्ञानवर्धक और उपयोगी लगी होगी। अगले अंक में हम फिर मिलेंगे, तब तक के लिए नमस्कार।